कानपुर नगर के कल्यानपुर ब्लॉक में थानापंगी के अंतरगत आने वाले पत्रशा गाउं के कोटेदार उशा देवी पत्मी वंसिला सासन के आदेश को ठेंगा दिखा कर गरीबों के राशन को जम कर लोट रहे हैं जहां सरकार कोरोना महामारी में लोगों को छट पूजा तक फ्री राशन दे रही है जिसमें गरीब लोगों को ज़्यादा परिशानियों का सामना ना करना पड़े इस महामारी कोरोना महामारी में लोगों के नौकरी चली गई इस कुरोना महामारी में लोगों की नौकरी चली गई, काम धंदे समाप्थ हो गए इसके मद्दे नजर फ्री राशन वित्तित करने का सरकार ने फैसला लिया लेकिन सरकार के इस फैसले को कुछ कोटेदार थांदली करते नजर आ रहे हैं प्रश्ण ये उठता है कि कोटेदार में ये काला बजारी चारी करने की और कानूं के खिलाब जाने की हिम्मत कैसे पड़ जाती है रही ऐसा तो नहीं कि सरकार महकमे के अधिकारी भी इनके साथ मिले हुए है राशन के कोटेदार अपने परिवार की जेबे भर रहे हैं जैसे को दिखाते हैं ठीका और राशन लेने आए गरीवों से करते हैं दुर्भैवार कौन सब्सक्राइब यह कितने यूनिट दे रहे हैं यहां कोटे पे कोटे में एक यूनिट में दू किलो चावल है तीन किलो गया है अच्छा और पांच किलो इसके अतरीक जो सरकार की जो योजनाए आई हैं जो चलने इस आसन की तरफ से उस सब कुछ दे रहे हैं आपका रीना जी क्या मामला है कोटे तेरह साल होगे मेरा कारण नहीं बना आ इस बंद्वाल बैसमें चाहिए तो आपको कभी तक नहीं मिला एक धी कीलो नहीं मिला है कितनी वर फारं बरहा आपने अपने इसमें ने नेर्ट में बराया तो नहीं आया और अफिर वह जूनियर स्कूल है आपको कोटेदार का क्या नाम है अच्छा बंसलाल क्या कहते हैं वो क्या नाम है अपका लच्छु मीजी कौन सा काम है यह पतरशा जी आपको तो यहां कोटे में रासन पूरा मिलता है कि अच्छा दो किलो काड़ आप ने कभी इस चीज का विरोध किया कोई आता नहीं है कोई साथ मी बोलता भी नहीं है आप लोगा है देखना है पूरी गली बोलीगी ज्यादा खुद बोलो तो कही ते लेना हो तो ले अपने घर झाल